हेलो दोस्तों, ये कहानी नहीं बल्कि एक सच्ची घटना है टू एल आर आई लड़कियों की आत्मा के बारे में। कनाडा के नायग्रा फॉल्स के पास स्थित एक टनल की है। इस टनल का निर्माण सन 1900 के करीब किया गया था। इस टनल को बनाने का मुख्य उद्देश्य था कि वहां के आसपास के इलाकों में खेती की सिंचाई के लिए पर्याप्त मात्रा में पानी मिल सके। जब भी सिंचाई के लिए पानी की जरूरत होती थी, इसी टनल के द्वारा खेतों तक पानी पहुंचाया जाता था। चूंकि यहाँ पे बहुत कम आबादी है, इसलिए बस जरूरत के समय ही टनल से पानी खेतों तक पहुंचाया जाता था। बाकी समय टनल के अंदर पानी नहीं रहता था। टनल के बनने और चालू होने के काफी समय बीत जाने के एक दिन वहां पे एक ऐसी घटना घटी जिसने सबका दिल दहला के रख दिया। वैसे तो टनल के निर्माण के समय और उसके बाद भी यहाँ कई छोटे मोटे हादसे हुए, पर एक हादसा ऐसा हुआ जिससे यहाँ के आसपास के लोग अभी तक भुला नहीं पाए। एक दिन ऐसा हुआ कि टनल के पास में ही एक घर में आग लग गई। उस समय उस घर के अंदर एक लड़की थी जो कि उस समय सो रही थी और अचानक आग लगने की जानकारी उसको नहीं हुई। जैसे ही आग उस लड़की के कमरे तक पहुंची और लड़की की नींद खुली, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वह लड़की आग देख के डर गई और वहां से भागने लगी, पर भागते हुए लड़की के कपड़ों में आग लग चुकी थी। लड़की आग बुझाने के लिए टनल की तरफ भागी ताकि टनल के पानी से वो अपने कपड़ों में लगी आग बुझा सके, पर उस बेचारी की किस्मत खराब समझो या जो भी, उस समय टनल में पानी नहीं था। वो लड़की वही अपनी जान बचाने के लिए चीखती चिल्लाती रही। इतनी भयंकर चीख सुन के आसपास के लोग भी वहां पे इकट्ठा हो गए, पर आग ज्यादा लग जाने के कारण कोई भी उस बचा नहीं पाया और वह लड़की उस टनल के अंदर तड़पते हुए मर गई। इसके बाद लोग उस टनल के पास जाने से डरने लगे, मगर फिर भी वहां पे सब सामान्य ही चलता रहा। काफी समय बीत जाने के बाद वहां एक बहुत ही भयंकर दर्दनाक हादसा हुआ और इस हादसे के बाद वहां के लोगों की नींद उड़ गई। कहा जाता है कि एक दिन वहां एक और लड़की की लाश आधी जली हुई मिली। वहां आसपास के लोगों का मनाना है कि एक रात टनल के अंदर कुछ दरिंदों ने मिलकर एक लड़की का सामूहिक बलात्कार किया और बचने के लिए उस लड़की को टनल के अंदर ही जला के मार दिया। सुबह जब टनल के पास से जलने की बदबू आ रही थी तो लोगों ने वहां जाके देखा तो एक लड़की की आधी जली हुई लाश उस टनल के अंदर पड़ी हुई है। इसके बाद से ही उन दोनों लड़कियों की आत्मा उस टनल के आसपास ही रहती है। टनल के पास में अभी भी जलने की बदबू आती रहती है। स्थानीय लोगों का मानना है कि जो भी वहां रोशनी करने की कोशिश करता है उन दोनों लड़कियों की आत्माएं उसे परेशान करती है। एक बार की बात है, एक सफाई कर्मचारी उस टनल की सफाई करने टनल के अंदर गया। अंधेरा होने की वजह सफाई के लिए जैसे ही उसने माचिस की तीली जलाई, वैसे ही वहां एक भयंकर चीख के साथ पूरा टनल गूंज उठा और उस कर्मचारी को उसके ठीक ऊपर एक चिपकली दिखाई दी, जो कि सिर की तरफ से आधी जली हुई थी। उसके बाद सफाई कर्मचारी अपनी जान बचाने के लिए बाहर की तरफ भागा। उसकी जान तो बच गई, पर उसका मानसिक संतुलन पूरी तरह बिगड़ गया। आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।